अब पिछले चप्योश घंटा में उरिशा का सभी जगा में ड्राई वेदर था और काल जो वेलमाक लोपेशर एरिया साथ इस्ट बेयाब बेंगल अड्राइनिंग साथ अधनमान सी एरिया में था इसका मुवमेंट वेस्ट नर्थ वेस्ट वाड हुआ है और अभी वेलमाक लोपेशर एरिया है साथ इस्ट बेयाब बेंगल अर्या में इसका मुवमेंट अभी वेस्ट नर्थ वेस्ट वाड रहने का है चांसे से और इंटेंसिफिकेशन अगला 24 आवर्स में होने का चांसे दिप्रिशन में साओ इस्द वे अब बेंगल एरिया में। उसका बाद फर्दार इसका मुवमेंट वेस्ट नोर्थ वेस्ट वेस्ट वाड ही रहेगा। West Central Bay of Bengal Air में 2nd December से जाने का मना है तो फिसर्मेन को 1st December तक हमारा कोस्ट पर वापस अने के लिए का गया है अभी तक हमारा कोस्टल उरिशा कोस्ट के लिए फिसर्मेन का कोस्टल एरिया के लिए जारी नहीं किया है वर्निंग अगला 4-5 दिन के लिए रेनफाल फोर्कास्ट आभी हमारा जो है अगला तीन दिन तक 2 डिसमबर तक साभी जागा में उरिशा में ड्राइवेदर रहना काई चांसेस है 3 डिसमबर में एक दो जागा करके रेनफाल का पसिबिलिटी है कोस्टल विशका डिस्टिक्स मलकानगीरी कुरापूर नवरंगपूर राहिगारा कंदामाल जिला में 4 डिसमबर में मलकानगीरी कुरापूर राहिगारा गौजपती गंजम में कुछ़पूस्थान पर हलकासे मुद्धम भारिश कोस्टल विशका अबाकी डिस्टिक्स में एक दू जागा करके नवरंगपूर कलहंडी नौपरा कंदामाल में भी एक दू जागा करके हलका से मुध्धम बारिश का possibility है बाकी हमारा North West उरिशका डिस्टिक्स में mostly dry weather रहने का है chances है 5th and 6th December में rainfall activity increase करने का chances है इसमें many places में coastal उरिशका डिस्टिक्स और adjoining mainly south interior उरिशका डिस्टिक्स में होने का chances है rainfall और system अभी हमारा continuous monitoring में है further update आपको काल फिर दिया जाएगा